हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका यूट्यूब चैनल JAIRAS पर। आज के हमारे सेशन में हम डिस्कशन करेंगे 1 अगस्त से लेकर के 6 अगस्त तक के current affairs के क्वेश्चंस पर। कुछ हेल्थ इश्यूज़ की वजह से ये वीडियो आने में थोड़ा समय लग गया, उसके लिए सॉरी। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का ये सेशन। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने केंद्र सरकार के त्रिभाषा फॉर्मूला को अस्वीकार कर दिया है? ऑप्शंस हैं उत्तर प्रदेश, राजस्थान, तमिलनाडु, महाराष्ट्र। आंसर है तमिलनाडु। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी ने राष्ट्रीय शिक्षा नीति में केंद्र सरकार द्वारा प्रस्तावित त्रिभाषा फॉर्मूला को नकार दिया है। त्रिभाषा फॉर्मूला के अनुसार पहली भाषा मातृभाषा या क्षेत्रीय भाषा होगी, दूसरी भाषा हिंदी भाषी राज्यों में यह अन्य आधुनिक भारतीय भाषा या अंग्रेजी होगी, जबकि गैर हिंदी भाषी राज्यों में हिंदी या अंग्रेजी होगी। तीसरी भाषा हिंदी भाषी राज्यों में यह अंग्रेजी या एक आधुनिक भारतीय भाषा होगी, जबकि गैर हिंदी भाषी राज्यों में यह अंग्रेजी या एक आधुनिक भारतीय भाषा होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खादी अगरबत्ती आत्मनिर्भर योजना किस मॉडल पर आधारित है? ऑप्शंस हैं सार्वजनिक निवेश मॉडल, निजी निवेश model, public private partnership model, उपरोक्त सभी। आंसर है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल। इस कार्यक्रम का उद्देश्य पूरे देश में बेरोजगार और प्रवासी भारतीयों के लिए रोजगार पैदा करना और भारत को अगरबत्ती उत्पादन में आत्मनिर्भर बनाना है। यह योजना निजी अगरबत्ती निर्माताओं को उनके द्वारा किसी भी पूंजी निवेश के बिना अगरबत्ती उत्पादन को बढ़ाने में मदद करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ई-विन तकनीक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ऑप्शंस हैं खेल, हवाई यात्रा, टीकाकरण, साइबर सुरक्षा। आंसर है टीकाकरण। ईविन अर्थात इलेक्ट्रॉनिक वैक्सीन इंटेलिजेंस नेटवर्क को देश में टीकाकरण आपूर्ति श्रृंखला को मजबूत करने के उद्देश्य से तैयार किया गया है। इसे स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत क्रियान्वित किया जा रहा है। इसका उद्देश्य देश के सभी कोल्ड चेन पॉइंट पर वैक्सीन स्टॉक के फ्लो की रियल टाइम जानकारी इकट्ठा करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिक्स देशों के पर्यावरण मंत्रियों की छठी बैठक की अध्यक्षता किस देश द्वारा की गई? ऑप्शंस हैं दक्षिण अफ्रीका, रूस, ब्राजील, भारत।
आंसर है रूस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व संस्कृत दिवस पर कब आयोजित होता है? ऑप्शंस हैं रक्षाबंधन पर, बकरीद पर, अगस्त के पहले रविवार, दिवाली पर। आंसर है रक्षाबंधन पर। इस साल विश्व संस्कृत दिवस 3 अगस्त राखी के दिन मनाया गया। साल 1969 में भारत सरकार ने रक्षाबंधन यानी श्रावण मास की पूर्णिमा के दिन विश्व संस्कृत दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की थी। इसके बाद से ही हर साल राखी के त्योहार को संस्कृत दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 30 जुलाई 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए किस देश के सुप्रीम कोर्ट की नई बिल्डिंग का उद्घाटन किया? ऑप्शंस हैं इजराइल, जापान, मॉरिशस, रूस। आंसर है मॉरिशस। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वर्चुअल मॉरिशस के पीएम जगन्नाथ के साथ इस बिल्डिंग का उद्घाटन किया। राजधानी पोर्ट लुइस में यह इमारत भारत की सहायता से तैयार की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीबीआई की विशेष अदालत ने भ्रष्टाचार के मामले में पूर्व अध्यक्ष जया जेटली को 4 साल की कैद सुनाई है। वह किस पार्टी से जुड़ी थी? ऑप्शंस हैं भाजपा, समता पार्टी, तेलुगु देशम, तृणमूल कांग्रेस। आंसर है समता पार्टी। 30 जुलाई 2020 को सीबीआई के विशेष जज वीरेंद्र भट्ट ने Jaya, Gopal Patshiwal, major general SP Murugai को यह सजा सुनाई है। भ्रष्टाचार का मामला साल 2001 की एक डिफेंस डील से जुड़ा है। जया समेत तीनों आरोपियों को हैंड हेल्ड थर्मल इमेजर्स की खरीदी में भ्रष्टाचार और आपराधिक साजिश का दोषी पाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत को फ्रांस से 5 लड़ाकू विमान राफेल मिला, इसका 17 स्क्वाड्रन का नाम बताइए। ऑप्शंस हैं golden arrow, diamond arrow, platinum arrow, golden fleet. Answer है गोल्डन एरो। 29 जुलाई को 5 राफेल लड़ाकू विमानों का बेड़ा फ्रांस से अंबाला एयरबेस पर पहुंचा। राफेल दुनिया के सबसे बेहतरीन लड़ाकू विमानों में से है। 5 राफेल विमानों में से 3 एक सीट वाले जबकि 2 राफेल 2 सीट वाले लड़ाकू विमान हैं। इन्हें भारतीय वायुसेना के अंबाला स्थित स्क्वाड्रन 17 में शामिल किया जाएगा, जो गोल्डन एरोज के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की कैबिनेट ने कोर्ट, मेट्रो और एयरपोर्ट पर प्रतिष्ठित संस्थानों की सुरक्षा के लिए विशेष फोर्स का गठन को मंजूरी दी है? ऑप्शंस हैं बिहार, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, हरियाणा।
आंसर है उत्तर प्रदेश। फोर्स का नाम होगा Uttar Pradesh special security force। इसका गठन CISF के तर्ज पर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का निजी सचिव निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं राहुल सचदेव, नितिन कुमार, हार्दिक सतीश चंद्र शाह, साकेत कुमार। आंसर है हार्दिक सतीश चंद्र शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार ने पहलवान बबीता फोगाट और किससे खेल विभाग में उप निदेशक यानी डेप्यूटी डायरेक्टर बनाए हैं? ऑप्शंस हैं कविता दलाल, विनेश फोगाट, साक्षी मलिक, इनमें से कोई नहीं। आंसर है कविता दलाल। हरियाणा सरकार ने पहलवान बबीता फोगाट और कविता देवी को खेल एवं युवा मामले विभाग में उप उप निदेशक नियुक्त किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मूल के किस राजनेता को हाल ही में सिंगापुर के इतिहास में पहली बार विपक्ष का नेता नामित किया गया है? ऑप्शंस हैं मोहनलाल, प्रीतम सिंह, राहुल त्यागी, विक्रम सचदेवा। आंसर है प्रीतम सिंह। वह वर्कर्स पार्टी से हैं। उनकी पार्टी ने सिंगापुर आम चुनाव में 93 सीटों में से 10 सीटें जीती थीं। अब औपचारिक रूप से उन्हें विपक्ष का नेता चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का वह राज्य जहां 3 राजधानी स्थापित करने के विधेयक को वहां के राज्यपाल ने मंजूरी दे दी है। ऑप्शंस हैं आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, तमिलनाडु। आंसर है आंध्र प्रदेश। राज्यपाल विश्वभूषण हरिचंदन ने आंध्र प्रदेश विकेंद्रीकरण एवं सभी क्षेत्रों के समग्र विकास विधेयक 2020 और आंध्र प्रदेश राजधानी क्षेत्र विकास प्राधिकार संशोधित विधेयक 2020 को मंजूरी दे दी है। इस कानून के तहत आंध्र प्रदेश की 3 राजधानियां होंगी। फर्स्ट विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश की एग्जीक्यूटिव कैपिटल होगी, अर्थात आंध्र प्रदेश कार्यपालिका सरकार विशाखापट्टनम से काम करेगी। सेकंड कुरनूल को जुडिशियल कैपिटल होगी, अर्थात यहाँ पर हाई कोर्ट होगा। थर्ड अमरावती, यह लेजिस्लेटिव कैपिटल होगी, अर्थात राज्य विधानसभा यहाँ पर होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में विदेशी भाषा की लिस्ट से किस भाषा को शामिल नहीं किया गया है? ऑप्शंस हैं चाइनीज, जर्मन, जापानी, स्पेनिश। आंसर है चाइनीज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने महात्मा गांधी के चित्र वाले करेंसी सिक्के जारी करने की घोषणा की है? ऑप्शंस हैं फ्रांस, ब्रिटेन, जापान, नेपाल।
आंसर है ब्रिटेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की कैबिनेट का निधन कोरोना से 2 अगस्त 2020 को हो गया? ऑप्शंस हैं मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, पंजाब। आंसर है उत्तर प्रदेश। कमला रानी वरुण योगी आदित्यनाथ कैबिनेट में टेक्निकल एजुकेशन मिनिस्टर थीं। वह 18 जुलाई को कोरोना संक्रमित पाई गई थीं। वो घाटमपुर कानपुर नगर से विधायक थीं। इससे पहले वह 11वीं व 12वीं लोकसभा के सदस्य भी रह चुकी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना से संबंधित जानकारी के लिए किस राज्य में संजीवन ऐप लॉन्च किया गया है? ऑप्शंस हैं पंजाब, उत्तर प्रदेश, बिहार, हिमाचल प्रदेश। आंसर है बिहार। यह ऐप केंद्र सरकार की आरोग्य सेतु के तर्ज पर बना है। ऐप में संक्रमण से बचाव के उपाय, जांच, इलाज और नज़दीकी हॉस्पिटल में खाली बेड की जानकारी मिलेगी। ऐप संक्रमितों को बताएगा कि कोरोना से बचाव के लिए क्या करना है। इसके साथ ही कोविड-19 की जांच के लिए पंजीकरण कर सकते हैं और जांच का परिणाम भी प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, one nation one ration card योजना से केंद्र सरकार ने नए केंद्र शासित प्रदेश और राज्यों को जोड़ा है, उनका क्या नाम है? ऑप्शंस हैं option A Delhi, Jammu Kashmir, Manipur, Uttar Pradesh. Option B Jammu Kashmir, Manipur, Nagaland, Uttarakhand. Option C Arunachal Pradesh, Manipur, Nagaland, Kashmir. Option D Jammu Kashmir, Manipur, Nagaland, Delhi. Answer है जम्मू कश्मीर, मणिपुर, नागालैंड और उत्तराखंड। यह स्कीम 20 राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों में पहले से लागू है। 31 मार्च 2021 तक देश के सभी राज्यों को one nation one ration card योजना से जोड़ दिया जाएगा। कोरोना संकट के बीच 1 जून को देश में one nation one ration card को लागू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनाइटेड नेशंस में जलवायु परिवर्तन को लेकर बनाए गए युवा सलाहकार समूह में किस भारतीय को नामित किया गया है? ऑप्शंस हैं टीना डॉबी, अर्चना सोरेंग, मिनी चक्रवर्ती, रोहिणी कुलकर्णी। आंसर है अर्चना सोरेंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र स्थापित करने का फैसला किया है? ऑप्शंस हैं हिमाचल प्रदेश, बिहार, उत्तराखंड, सिक्किम।
आंसर है उत्तराखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनाइटेड किंगडम में आयोजित formula 1 British grand prix 2020 के विजेता कौन है? ऑप्शंस हैं Lewis Hamilton, Max Verstappen, Charles Leclerc, Federer Chell. Answer है Lewis Hamilton, Mercedes racer. Next question है, परमाणु ऊर्जा संयंत्र शुरू करने वाला पहला अरब देश कौन सा है? ऑप्शंस हैं सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात, ईरान, मिस्र। आंसर है संयुक्त अरब अमीरात। यूएई की राजधानी अबू धाबी में बराक एटॉमिक रिएक्टर की इकाई 1 को 31 जुलाई 2020 को चालू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईपीएल 2020 टूर्नामेंट का आयोजन किस देश में 19 सितंबर से 10 नवंबर 2020 तक होगा? ऑप्शंस हैं भारत, UAE, USA, Sri Lanka. Answer है यूएई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा पंचायत चुनाव में महिलाओं के लिए कितने फीसदी सीटें अब आरक्षित होंगी? ऑप्शंस हैं 10%, 30%, 50%, 75%। आंसर है 50%। देश के 20 राज्यों में पहले से ही पंचायती राज संस्थाओं में महिलाओं को 50% आरक्षण दे चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्यार्थी विज्ञान मंथन 2020-21 की शुरुआत किसने की? ऑप्शंस हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, राजनाथ सिंह, नरेंद्र मोदी, नीतीश कुमार। आंसर है डॉक्टर हर्षवर्धन। यह कार्यक्रम कक्षा 6 से 11वीं तक के स्कूली छात्रों के बीच विज्ञान विषय को लोकप्रिय बनाने के लिए की गई एक पहल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर के नए उपराज्यपाल कौन हैं? ऑप्शंस हैं यशवंत सिन्हा, मनोज सिन्हा, राकेश सिन्हा, राजेंद्र मुर्मू। आंसर है मनोज सिन्हा। इससे पहले जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर गिरीश चंद्र मुर्मू थे। वह इस केंद्र शासित प्रदेश के पहले उपराज्यपाल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेबनान की राजधानी बेरूत में 5 अगस्त 2020 को किस केमिकल में भीषण विस्फोट हुआ? ऑप्शंस हैं ammonium nitrate, ammonium sulphate, TNT, mercury fulminate.
आंसर है अमोनियम नाइट्रेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में तूफान इसायस का असर किस देश में हुआ? ऑप्शंस हैं France, USA, Britain, Japan. Answer है यूएसए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने एक मास्क अनेक जिंदगी जन जागरूकता अभियान का शुभारंभ किया है? ऑप्शंस हैं मध्य प्रदेश, केरल, असम, तमिलनाडु। आंसर है मध्य प्रदेश। यह अभियान कोविड-19 महामारी के संक्रमण से बचाव के लिए मास्क पहनने के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए शुरू किया गया है। इस अभियान के अंतर्गत एक मास्क बैंक की स्थापना की गई है, जहां लोग मास्क दान कर सकते हैं, जो बाद में गरीब लोगों को फ्री में दिया जाएगा। नागरिक किसी भी जिले, शहरी निकाय में गैर सरकारी संगठनों के माध्यम से मास्क दान कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने चीन की सीमा से लगे किस राज्य के गांव में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए निर्णय लिया है? ऑप्शंस हैं उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश। आंसर है उत्तराखंड। उत्तराखंड चीन के साथ 350 किलोमीटर लंबी सीमा साझा करता है। केंद्र सरकार ने भारत के सीमावर्ती गांवों को सुरक्षित बनाने के लिए जनजातीय पर्यटन की अवधारणा को बढ़ावा देने का निर्णय लिया है, लेकिन इस दिशा में आगे बढ़ने के लिए इनर लाइन परमिट यानी ILP प्रणाली से उत्तराखंड के कुछ हिस्सों को मुक्त करना होगा। इनर लाइन परमिट ऐसा दस्तावेज है जो एक भारतीय नागरिक को ILP प्रणाली के तहत संरक्षित राज्य में जाने या रहने की अनुमति देता है। सीमावर्ती क्षेत्रों में ग्रामीण पर्यटन से इन गांवों की सुरक्षा और निगरानी सुनिश्चित होगी तथा इससे सैनिकों को यहां निगरानी में अतिरिक्त सहायता मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार की निम्न में से किस योजना को G20 सम्मेलन में प्रस्तुतिकरण किया जाएगा? ऑप्शंस हैं जल निश्चय योजना, भूमि संपदा योजना, मत्स्य संपदा योजना, हरित क्रांति योजना। आंसर है जल निश्चय योजना। बिहार की हर घर नल का जल निश्चय योजना को अंतर्राष्ट्रीय पहचान मिलेगी। G20 देशों के सम्मेलन में इस योजना का प्रस्तुतिकरण किया जाएगा। भारत सरकार की ओर से इसकी प्रस्तुति सम्मेलन में की जाएगी। गौरतलब है कि G20 में शामिल सभी देशों का सम्मेलन 21 और 22 नवंबर को सऊदी अरबिया की राजधानी रियाद में हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, BCCI ने खिलाड़ियों को उम्र गलत बताने पर निम्न में से कितने साल का प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है? ऑप्शंस है 5 साल, 7 साल, 3 साल, 2 साल। आंसर है 2 साल। बीसीसीआई ने खिलाड़ियों को उम्र गलत बताने पर 2 साल का प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है। नया नियम 2020-21 सीजन में बीसीसीआई के सभी आयु वर्ग के टूर्नामेंट्स में हिस्सा लेने वाले खिलाड़ियों पर यह प्रतिबंध लागू होंगे। नई नीति के मुताबिक अगर खिलाड़ी अपनी गलती मान लेता है यानी कबूल कर लेता है कि उसने उम्र संबंधी गड़बड़ी की है तो वह बच सकता है और इस बात को छिपाने पर अगर खिलाड़ी पकड़ा जाता है तो बीसीसीआई उसे 2 साल के लिए बैन कर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली किसान रेल निम्न में से किन 2 शहरों के बीच चलेगी? ऑप्शंस हैं देवलाली से दानापुर, कोल्हापुर से पटना, जयपुर से हाजीपुर, कोलकाता से जमशेदपुर। आंसर है देवलाली से दानापुर। किसानों को राहत देने के लिए भारतीय रेलवे ने एक नई ट्रेन की शुरुआत की है। किसान रेल पूरी पार्सल ट्रेन होगी जिसमें किसानों का अनाज, फल, सब्जियां आदि लाने और ले जाया जाएगा। अब तक के फल, सब्जी आदि में एक जगह से दूसरी जगह सड़क से होते हुए ट्रकों में जाता था। इसमें ज़रूरत से ज़्यादा समय लग जाता था। किसान रेल नासिक के देवलाली से बिहार के दानापुर तक चलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर के किस पूर्व उपराज्यपाल को हाल ही में भारत का नया नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस हैं गिरीश चंद्र सक्सेना, गिरीश चंद्र मुर्मू, निवास कुमार सिन्हा, नरेंद्र नाथ वोहरा। आंसर है गिरीश चंद्र मुर्मू। जम्मू कश्मीर के पूर्व उपराज्यपाल गिरीश चंद्र मुर्मू को भारत का नया नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक नियुक्त किया गया है। आईएएस अधिकारी गिरीश चंद्र मुर्मू को राजीव महर्षि की जगह सीएजी बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने परिवार पहचान पत्र यानी पीपीपी योजना शुरू किया है? ऑप्शंस हैं पंजाब, हरियाणा, कर्नाटक, दिल्ली। आंसर है हरियाणा। हरियाणा ने परिवार पहचान पत्र नामक एक विशिष्ट पहचान पत्र लॉन्च किया है। इस योजना का उद्देश्य राज्य भर में रहने वाले लगभग 54 लाख परिवारों में से प्रत्येक की निगरानी करना है। इसके तहत प्रत्येक परिवार को एक एकल इकाई माना जाएगा और 8 अंकों की विशिष्ट पहचान संख्या आवंटित की जाएगी। इसी के साथ हमारा आज का ये सेशन समाप्त होता है। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई है। वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो का पीडीएफ अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।